महराश्य की चंदरपूर में शिक्षक पेशी को शर्मसार करने वाली घटना सामने आई है 55 वर्षी शिक्षक पर छटी कक्षा में पढ़ने वाले 13 साल की छादरा के साथ यौन शोशन का आरोप लगा है घटना चंदरपूर के बलारपूर थाना शेतर की है चादरा के शिकायत पर पुलीस ने आरोपी शिक्षक को पॉक्सो एक्ट के तहत मामला दर्च कर गिरफतार कर लिया है पुलीस के मताब एक शिक्षक ने टूशन पढ़ने आई चादरा को बेड्रू में बुला कर उसका यौन शोशन किया था लेकिन दूसरी और आरोपी शिक्षक ने खुद को निर्दोश बताया और ये अपने खिलाफ साजिश होने की बात भी कही है तारिक 15 अकरा 2022 रोजी धापर है स्कूल चे टीचर आहे तेंचे कड़ा तीन मुला ट्वीशन ला जाये चे दर्वाच आनि आता इवड़ा दिवारी चे सुटीने आता ट्वीशन सुरू जाली होती ता त्यामने दोन लाहन मुला लोगे तिवरा वर्ष्षेची तो 15 जाली होती तो 15 और 61 जाली होती आपको बताते कि शहर के नामी स्कुल में पढ़ाने वाले पच्पन वर्षी शिक्षक गरी बच्चों को पढ़ाने के लिए अपने घर में मफ्त में टूशन क्लासिस लेता था उसी दोरान टूशन बढ़ने आई तीरह साल की शात्रा को शिक्षक ने किसी बहाने अपने बेजरू में बुलाया और शात्रा को जबरन पलंग पलिटा कर उसके साथ अशलील हरकते की इस पर शात्रा ने विरूत किया और वहां से चले गई लेकिन दूसरे दिन भी शिक्षक ने चात्रा के साथ वही हरकत दुबारा दोराई इस तोरान चात्रा ने अपने साथ हुई इस खटना को परिवार वालों को बताया जिसके बाद चात्रा के बायान पर आरोपी शिक्षक को बॉक्सों के तहत मामला दर्च कर गिरफतार कर लिया गया है बलारपूर से सुनील तायडे के साथ नारत प्रसाथ की रिपोर्ट